हो सकता है कि इंटरव्यू के दौरान कई बार आपसे भी Nut- Bolts से संबंधित, Nut- Bolt se related sawal jawab पूछा गया हो। सो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Nut- Bolts kya hota hai, Nut- Bolts क्यों यूज किया जाता है, Nut- Bolts कितने प्रकार के होते हैं, नट बोल्ट का मटेरियल कोड क्या होता है, नट के बाहर कितना फ्री थ्रेड निकला होना चाहिए। सो आइए स्टार्ट करते हैं। और अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाले सब वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Nut bolts are a type of fastener which is used to secure or fasten material or parts together. Nut bolts एक प्रकार का फास्टनर होता है। फास्टनर यानी एक ऐसा अरेंजमेंट जो किसी भी चीज़ को बांध कर रखे, जो किसी भी दो मटेरियल या पार्ट्स को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करते हैं यानी जोड़ते हैं, उसे हम Nut- Bolts कहते हैं। अब हम बात करते हैं basic definition of nut bolts. So we can say that nut bolts are used to connect two flange और पार्ट टुगेदर इन पाइपिंग सिस्टम। किसी भी पाइपिंग सिस्टम में Nut- Bolts का प्रयोग दो फ्लांज को आपस में जोड़ने के लिए किया जाता है। How to identify nut bolts. Nut bolt का पहचान कैसे करें? बोल्ट एक प्रकार के एक प्रकार का ठोस रॉड होता है जिसके ऊपर चारों ओर से थ्रेड बना होता है। Bolt is a solid rod having circular cross section in which threads are available throughout outer surface of rod, जो कि आप इस फोटो में, इस पिक्चर में आप देख सकते हैं। आइए अब बात करते हैं नट का। नट एक प्रकार से खोखला हेक्सागोन शेप में होता है जिसमें अंदर की तरफ थ्रेड बना हुआ होता है। Nuts are mostly available in hexagonal hollow circular cross section having inside thread, also known as female thread. से फीमेल थ्रेड में also known as female thread. तो एक बात हमेशा याद रखें कि बोल्ट मेल थ्रेडेड होता है और नट फीमेल थ्रेडेड होता है। सो इसको याद रखें हमेशा कि बोल्ट मेल थ्रेडेड होता है और नट्स फीमेल थ्रेडेड होता है। इस प्रकार आप इंटरव्यूअर को ये बेसिक डिफरेंस बता सकते हैं कि अगर मेल थ्रेड हो तो उसे बोल्ट कहेंगे और अगर फीमेल थ्रेड हो तो उसे नट कहेंगे। देखें, अब अगर टाइप ऑफ बोल्ट की बात करें तो अलग-अलग यूज के हिसाब से अलग-अलग टाइप के बोल्ट का इस्तेमाल किया। जैसे Stud bolt, hexagonal bolt, machine bolt, anchor bolt, U bolt, J bolt. और इंडस्ट्रीज में यूज होने वाला सबसे ज़्यादा जो बोल्ट आता है वो होता है स्टड बोल्ट। सो आगे हम सिर्फ स्टड बोल्ट के ही बारे में बात करेंगे ताकि ये यूजेज ज़्यादा है इंडस्ट्रीज के अंदर। देखते हैं स्टड बोल्ट क्या है। A threaded solid rod, also known as a stud, is a relatively long rod that is threaded on both ends. The thread may extend along the complete length of the rod. Stud एक प्रकार का ठोस रॉड होता है जिस पर दोनों छोर तक थ्रेड बना होता है और दोनों तरफ से हेक्सागोनल नट की सहायता से किसी भी फ्लांज को टाइट किया जाता है। और अगर हम स्टड बोल्ट के डायमेंशन की बात करें तो इसे हम A S M E B sixteen point five में देख सकते हैं। स्टड बोल्ट के dimension A S M E B sixteen point five code में देख सकते हैं। और हेक्सागोनल नट के डायमेंशन डाटा के बारे में बात करें तो इसे हम A S M E B eighteen point two point two code में देख सकते हैं, इसे बताया गया है। अब हम आते हैं नट्स के नट्स के बारे में। डायमेंशनल डेटा फॉर नट्स, जो स्टड बोल्ट का जो नट्स है उस नट्स का डायमेंशनल डेटा, उसका जो कोड होता है वो कोड है A S M E B eighteen point two point two. अब ये कोड के अंदर ये बताया गया है स्टड बोल्ट का डायमेंशन से जुड़े डाटा को इस कोड के अंदर बताया गया है। इस कोड से आप देख सकते हैं इसके बारे में जान। कई बार इंटरव्यूअर आपसे डिज़ाइन डेटा के बारे में नहीं पूछता है, मगर मटेरियल कोड के बारे में ज़रूर पूछता है कि ASTM code क्या होता है Bolts और नट के लिए। तो अगर हम स्टैंडर्ड की बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट स्टैंडर्ड के अंदर इन्हें डिफाइन किया गया है। तो सबसे पहले स्टड बोल्ट की बात की जाए तो इसे A S T M A one ninety three standard के अंदर कवर किया गया है, जो कि अलॉय और स्टेनलेस स्टील के मटेरियल होते हैं, जिनका यूज हम प्रेशर वेसल, वाल्व, फ्लांज और फिटिंग्स में, फिटिंग्स के लिए हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर सर्विस के लिए किया जाता है। और अलग-अलग टेम्परेचर के लिए अलग-अलग ग्रेड भी यूज होते हैं, बट ज़्यादातर हम जो ग्रेड यूज करते हैं वो होता है A S T M A one ninety three grade B seven, जो कि ऑलमोस्ट 29 डिग्री सेंटीग्रेड से 427 डिग्री सेंटीग्रेड तक यूज किया जाता है। तो अक्सर इंटरव्यूअर इंटरव्यू में यही कोड आपसे पूछ, पूछता है या आपसे पूछा जाता है कि स्टड के लिए हम किस मटेरियल कोड का इस्तेमाल करते हैं, तो आपको बताना है ASTM A one ninety three grade B seven. और इसी प्रकार हेक्सागोनल नट की बात की जाए तो इसे ASTM A one ninety four के अंदर कवर किया गया है, जो कि कार्बन स्टील, अलॉय स्टील के साथ साथ martensitic and austenitic stainless steel के बने होते हैं। और इसका उपयोग भी हम हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर सर्विस के लिए करते हैं, बट ज़्यादातर जो हम यूज करते हैं वो होता है ASTM A one ninety four grade two H, grade two H. ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है क्योंकि इंटरव्यूअर जब भी आपसे हेक्सागोनल नट के मटेरियल कोड के बारे में पूछेगा तो आपको यही बताना है ASTM A one ninety four grade two H, grade two H. और इसका जो टेम्परेचर रेंज होता है वो होता है माइनस ट्वेंटी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड से five hundred thirty seven degree centigrade तक। माइनस ट्वेंटी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड से five hundred thirty seven degree centigrade तक यूज किया जाता है। तो उम्मीद है यहाँ तक सब कुछ क्लियर हो गया होगा। चलिए हम आगे देखते हैं कि जब भी हम नट बोल्ट टाइट करते हैं तो कितना थ्रेड नट के बाहर होना चाहिए। सो आइए देखते हैं। यहाँ आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि जब भी आप नट बोल्ट टाइट करें तो ना तो बोल्ट ज़्यादा बाहर निकल, निकलना चाहिए और ना ही कम होना चाहिए। एक स्टैंडर्ड के हिसाब से जो फ्री थ्रेड बाहर होना चाहिए वो स्टड बोल्ट के डाया का वन थर्ड होना चाहिए, यानी जो भी आपके स्टड का डाया है उसका वन थर्ड ही बाहर निकलना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करें।